Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर नाइन मैथमेटिक्स के बेटा एट्थ क्लास के बच्चों के लिए बाईस October की है, ठीक है। जिसमें बेटा आज हम करेंगे अपना next chapter linear equation in one variable. Okay, तो लीनियर इक्वेशन पढ़ेंगे जो कि वन वेरिएबल के साथ होगी, जिसमें एक ऐसी वैल्यू होगी जो वेरी कर सकती है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। तो dear students, in previous class we have learn to make equation from algebraic expression. तो बेटा हमने एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन के थ्रू इक्वेशन बनाना सीखा था। Let us revise algebraic expression first, ठीक है। पहले हम इसको रिवाइज करते हैं। तो let us think, सबसे पहले सोचो राजू एंड बीनू क्या हैं, दो ब्रदर्स हैं। Binu is younger than the Raju by three years. तो जो बीनू है वो राजू से तीन साल क्या है, छोटा है। यंगर का मतलब छोटा है, ठीक है। तो but we don't know the Raju age, लेकिन हम राजू की एज नहीं जानते, बस हमें ये पता है कि वो क्या है, बीनू से, बीनू क्या है राजू से तीन साल क्या है, यंगर है, छोटा है, ठीक है। तो let us assume कि अगर राजू क्या होगा, बारह साल का होगा, बारह साल का है तो बीनू कितना होगा, नौ साल का होगा, ठीक है, क्योंकि बीनू क्या है, छोटा है राजू से, ठीक है। अगर राजू पंद्रह साल का होगा तो उससे क्या होगा, वो उस समय पर बारह साल का होगा, क्योंकि तीन साल छोटा होगा। जब आपका कोई भाई एक साल छोटा है आपसे तो आप दस साल बाद देखो या बीस साल बाद देखो, वो एक साल छोटा ही रहने वाला है आपसे, ठीक है। तो राजू जब बारह का है तो बीनू कितने का होगा, नौ का। और जब राजू पंद्रह का है तो वो बारह का। तो आपने यहाँ पर देखा तीन साल हमें हर बार कम है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो बारह माइनस थ्री और यहाँ पर पंद्रह माइनस थ्री। तो अगर हम मान लें, इसको ऐसे समझो, यहाँ पर क्या बोला है बेटा, बारह, ये नौ, इसका मतलब क्या है, बारह माइनस नौ है, ठीक है। अब यहाँ पंद्रह है तो यहाँ पर बारह है, तो ये क्या है, पंद्रह माइनस, सॉरी बारह माइनस तीन और पंद्रह माइनस तीन, ठीक है। बारह माइनस तीन का मतलब नौ ही होगा और पंद्रह माइनस तीन का मतलब बारह होगा। अब अगर हम यहाँ कह दें कि इसकी एक्स वैल्यू है तो इसकी कितनी होगी, इसमें से तीन ही तो घटाएंगे, क्योंकि एक्स में से तीन घटाएंगे वो इसी के तो इक्वल आएगा, तो एक्स माइनस थ्री हम कह सकते हैं। तो यही होता है हमारा एक्स, क्या है हमारा यहाँ वेरिएबल कहलाता है, ठीक है, कि ये कुछ भी वैल्यू हो सकती है इसकी यहाँ पर। तो so when Raju is x year old then Binu कितने को हो जाएगा, x minus three years old का हो जाएगा। Okay, keep in mind x is a variable, the variable allow us to express relation in any practical situation. तो बेटा एक्स को हम यहाँ पर वेरिएबल मान रहे हैं, लेकिन वेरिएबल हम कोई भी ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है सिर्फ एक्स सिंबल को ले, इसके अलावा हम किसी भी लेटर को ले सकते हैं, जैसे P R L X Y Z etcetera, कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है।
अब बेटा देखो प्रैक्टिस करो, let us discuss one situation in different form. तो दो स्टेटमेंट के फॉर्म में सेम सिचुएशन दी गई है, ठीक है। जैसे कि सरिता हैज दस, टेन मोर मार्बल्स देन अमीना, ठीक है। तो सरिता के पास क्या है बेटा, टेन मोर मार्बल्स हैं, मतलब कि कंचे हैं उसके पास दस अधिक है सरिता के पास, किससे, अमीना से। अब यहाँ पर भी देखो सरिता हैज बीस marble which is ten more than the marble of Amina, यानी कि अमीना से उसके पास दस कंचे अधिक है सरिता के पास। यहाँ पर तो सिर्फ इतनी बात बताइए, और यहाँ पर आपको बता दी कि सरिता के पास वैसे तो बीस है लेकिन उसके पास दस कंचे अधिक है अमीना से, तो आप निकाल सकते हो टोटल सरिता के पास बीस है और अमीना के पास, अमीना से दस अधिक भी हैं, तो अमीना के कितने हो जाएंगे, बीस में से दस घटा दो तो कितने बचे, दस, ठीक है। लेकिन हम इसको इक्वेशन में कैसे लिखेंगे, अमीना के पास हमने माना कि एक्स मार्बल है, ठीक है, ये वेरिएबल हमने मान लिया। अब सरिता के पास तो दस अधिक है उनसे, तो एक्स प्लस दस कर देंगे, ठीक है, तो कितने आ गए, इसको बोलते हैं हम एक्सप्रेशन, ठीक है, वेरिएबल की हेल्प से हम एक्सप्रेशन बनाते हैं, ओके। अब बेटा देखो यहाँ पर हमने ये एक्सप्रेशन तो बना लिए थे, अब हमें यहाँ पर ये भी पता है कि सरिता के पास बीस है, तो यहाँ पर बोला है सरिता के पास एक्स प्लस दस है, तो ये एक्स प्लस जो दस है उसका मतलब क्या है, वो बीस ही होना चाहिए। तो ये हमारी क्या बन गई, एक इक्वेशन बन गई, ठीक है, इसी को बोला जाता है इक्वेशन। हमें चाहे इस फॉर्म में कह दो कि टोटल इसके इतने हैं, ठीक है, या फिर ऐसे समझो कि तुम्हारा भाई तीन साल छोटा था, तीन साल बड़ा है तुमसे, तो मान लो तुम इतने साल के हो तो तुम्हारा भाई, सॉरी, तुम्हारा भाई तुमसे दस साल बड़ा है, तो तुम अगर एक्स साल के हो तो तुम्हारा भाई दस साल बड़ा हो गया, और तुम्हें ये भी बता दे कि तुम्हारे भाई की साल उम्र जो है बीस है, तो क्या होगी तुम्हारी दस, अगर तुम दस हो और दस तुमसे अधिक है तो बीस ही तो हुई, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, दोनों चीज़ें इक्वल होंगी आपस में, ठीक है, और यही हमारी क्या बना देती है, इक्वेशन बना देती है। In above statement two, Sarita has total बीस marble and that marbles are ten more than the Amina that have been express in the term of equation. हमने इक्वेशन की फॉर्म में लिख दिया, ठीक है। That have we identify an equation by equal sign. तो ये इक्वेशन हम इसको कब मानते हैं बेटा, जब हम किसी भी मतलब कि वैल्यू के बीच में ये इक्वल का साइन देखते हैं तो हम क्या कहते हैं, वो एक इक्वेशन होती है, ठीक है। And three there is no equal sign in expression, और एक्सप्रेशन के बीच में कोई इक्वल साइन नहीं होता, तो ये एक्सप्रेशन होता है और सिंगल ये वेरिएबल होता है, ठीक है। तो यहाँ से देखो हमने क्या सीखा बेटा, we can make an equation from the expression using a variable. तो हम एक इक्वेशन बनाते हैं एक्सप्रेशन की सहायता से, जिसमें क्या होता है, वेरिएबल होता है, एक भी हो सकता है कई भी हो सकते हैं। आज हम सिर्फ एक की बात कर रहे हैं। अब in equation left hand side जो है इक्वल होती है राइट हैंड साइड के। देखो बेटा जो ये वैल्यू आएगी निकल के वो इसी के इक्वल होगी बीस के, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड साइड किसकी हो गई, राइट हैंड साइड के इक्वल हो गई, ठीक है। अब सॉल्यूशन जो होगा बेटा, Solution of equation, both side of equations are balanced as measuring balance and all the elementary operation can be done in both the side, ठीक है। तो बेटा देखो क्या होगा, ये क्या बोल रहे हैं कि ये एक तरीके से कितने होते हैं, एक बैलेंस वाला जो हमारे होते हैं मेजरिंग बैलेंस वाला, उस तराजू की तरह होते हैं। जितना इसमें है उतना ही इसमें होगा। अगर हम इसमें से एक घटा रहे हैं तो हमें इसमें से एक घटाना पड़ेगा इनको बराबर रखने के लिए। अगर हम इसमें दो बढ़ा रहे हैं तो हमें यहाँ भी दो बढ़ाने पड़ेंगे, ठीक है। ये बोल रहे हैं दोनों साइड हमें सेम करना होता है। अब बेटा फ्रॉम अबव एग्जाम्पल हमने क्या सीखा, एक्स प्लस टेन क्या है हमारी ये इक्वेशन है, जिसमें एक्स क्या एक वेरिएबल है, एक्स प्लस टेन क्या एक लीनियर एक्सप्रेशन है, ठीक है, इक्वेशन नहीं है, लीनियर एक्सप्रेशन है। और ये, ये क्या है, साइन ऑफ इक्वालिटी है, ठीक है। अब यहाँ पर क्वेश्चन करते हैं बेटा इसके कुछ। फर्स्ट क्या दिया है यहाँ पर, find out the linear equation in one variable and encircle the given equation against the serial number, ठीक है। तो ये जो सीरियल नंबर दिए गए हैं इनके अगेंस्ट आपको सर्कल करना है कि कौन सी क्या है, लीनियर इक्वेशन है। तो लीनियर इक्वेशन क्या होगी बेटा, जिसमें क्या होगा, एक वेरिएबल होगा, ठीक है, वन वेरिएबल वाली बोली गई है, linear equation in one variable. तो वन वेरिएबल मतलब कि आपको एक ऐसी वैल्यू मिलेगी। वेरिएबल को हम किससे डिनोट करते हैं, एक्स से करते हैं या फिर P R L X Y Z किसी से भी कर सकते हैं। तो देखो बेटा यहाँ पर क्या होगी, यहाँ पर ये एक्स है, ठीक है, तो एक वेरिएबल है, तो ये हमारी एक लीनियर इक्वेशन है वन वेरिएबल में। यहाँ पर भी एक एक्सप्रेशन है, वाई है ना, है तो वाई, हम किसी भी सिंबल से डिनोट कर सकते हैं, तो ये भी क्या है, एक वन वेरिएबल वाली है, ठीक है। ऐसे ये पी, यहाँ पर पी से डिनोट कर दिया वेरिएबल हमारा, तो ये भी एक क्या है, लीनियर इक्वेशन है। यहाँ पर टी से डिनोट कर दिया तो ये भी क्या है, लीनियर इक्वेशन है। यहाँ पर एक्स से डिनोट किया बेटा, तो ये भी क्या है, हमारी लीनियर इक्वेशन है, क्योंकि यहाँ पर इक्वल भी साइन है, आप ये देखो, इसलिए हम इसको बोल रहे हैं इक्वेशन। अब यहाँ पर देखो बेटा ये वाई है, एक्स है और जेड है, ये तो तीन वेरिएबल आ गई, तो तीन नहीं होने चाहिए, हमें तो लीनियर इक्वेशन पूछी गई है एक वेरिएबल में, ये तो linear equation in three variable हो गई, ठीक है। यहाँ पर देखो बेटा एक्स है, यहाँ पर भी एक्स है। अब तुम सोचोगे कि ये दो हो गए वेरिएबल, नहीं है तो एक ही वेरिएबल ना, दोनों जगह एक ही वेरिएबल है, ठीक है। तो ये क्या हो गई, एक वेरिएबल हो गया। अब तुम्हें दो रोटियां दे दे तो तुम ये थोड़ी ना कहोगे कि तुमने दो तरीके का खाना खाया, खाना तो रोटी तो एक ही है, ठीक है। अब बेटा यहाँ पर देखो एक्स और वाई ये कितने हो गए और जेड, ये तीन वेरिएबल आ गए फिर से। तो यहाँ पर आपने क्या समझा, ये और ये तुम्हारी लीनियर इक्वेशन नहीं है वन वेरिएबल में, बाकी तुम्हारी सारी क्या है, लीनियर इक्वेशन है वन वेरिएबल के अंदर। तो ये थी बेटा आपकी आज की वक्त, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आई होगी। कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना बेटा। इस वीडियो में इतना ही बेटा, और आपको पसंद आई तो इसको लाइक शेयर जरूर करना। अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.